नमस्कार दोस्तों, जो अभी आज का जो टॉपिक है वो है state wise wind power potential of India. इससे पहले हम लोग India की जो रिन्यूएबल एनर्जी की जो पोटेंशियल है उस पर डिस्कस कर चुके हैं। इसमें हम state wise windpotential की windpotential का डिस्कस करेंगे। तो उसको थोड़ा सा हम windpotential को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा विंड के बारे में समझ लेते हैं कि wind is an intermediate and site specific source of energy and therefore an extensive wind resource assessment is essential for selection of potential sites. बहुत ही साइट स्पेसिफिक हो जाता है तो विंड के लिए, तो इसलिए उसका थोड़ा असेसमेंट इतना नॉर्मल नहीं है। Over a period period of time the mnre, the Ministry of New and Renewable Energy through National Institute of Wind Energy NIWE has installed 890 mega 890 wind monitoring stations all over the country and issued windpotential maps at 50 meter, 80 meter, 100 meter and 120 meter above ground level. आप समझ सकते हैं कि 890 लोकेशंस पे जो है विंड मॉनिटरिंग स्टेशंस लगाए हुए हैं windpotential को एसेस करने के लिए। The latest assessment indicates gross wind power potential of 302 gigawatt and 695.5 gigawatt in the country at the 100 meter and 120 meter respectively above, above ground level. Most of this potential exists in 7 windy states. यहाँ पर बेसिकली कहने का मतलब ये है कि जो विंड मास्ट की हाइट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर, इंपॉर्टेंट फैक्टर है windpotential को एसेस करने के लिए। अगर हम हाइट बढ़ाते हैं तो पोटेंशियल काफ़ी ह्यूज बढ़ जाती है। और आगे हम देखते हैं कि स्टेट वाइज क्या पोटेंशियल है। आप देख भी सकते हैं यहाँ पर कि जो हम अगर 100 मीटर पर जो पोटेंशियल एसेस कर रहे हैं 302 गीगावाट की, तो अगर 120 मीटर पर एसेस करें तो पोटेंशियल जो है 695 मतलब 700 गीगावाट के आसपास हो जाती है। और दूसरा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर इसमें यह भी है कि हर स्टेट्स में जो है विंड आपको पोटेंशियल नहीं मिलती है, विंडी स्टेट्स नहीं है। अगर हम उत्तर प्रदेश में विंड टर्बाइन लगाना चाहें तो हम नहीं लगा सकते हैं, लेकिन अगर हम राजस्थान में और गुजरात में लगाना चाहें तो वहाँ पर लगा सकते हैं क्योंकि वो विंडी स्टेट्स है। तो कौन-कौन से विंडी स्टेट्स हैं, क्या पोटेंशियल है, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्लाइड पे कि state wise windpotential क्या है और तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। यहाँ पर 80 मीटर पर क्या पोटेंशियल है, 100 मीटर पर क्या पोटेंशियल है, 120 मीटर पर क्या पोटेंशियल है। तो मेजर जो हम बात करते हैं तो मेजर 7 स्टेट्स ही हैं और सारे स्टेट्स में पोटेंशियल है, but in comparison to these states वहाँ पर पोटेंशियल बहुत ही कम है। तो फर्स्ट नंबर पर हम लेते हैं आंध्र प्रदेश का। तो आंध्र प्रदेश में अगर वही 80 मीटर की हाइट पर लेते हैं तो पोटेंशियल is 14.5 gigawatt, लेकिन अगर 100 मीटर पर लेते हैं तो 44.23 और अगर 120 मीटर पर लेते हैं तो that is the 74.9 gigawatt. Gujarat में है, गुजरात में पोटेंशियल बहुत ही अच्छा है, 80 मीटर की हाइट पर 35 गीगावाट है और 100 मीटर की हाइट पर 88.43 गीगावाट है और 120 मीटर पर 142.56 गीगावाट है। कर्नाटका सेम 13.6 गीगावाट है आपका 80 मीटर की हाइट पर, 100 मीटर की हाइट पर 55.86 है और 120 मीटर की हाइट पर 124.15 गीगावाट है। मध्य प्रदेश 2.93 गीगावाट है 80 मीटर की हाइट पे, 100 मीटर की हाइट पर 10.48 है और और 120 मीटर की हाइट पर 15.4 है। महाराष्ट्र 5.96 गीगावाट है 80 मीटर पे और 100 मीटर पर 45.39, 120 मीटर पर 98.21। राजस्थान 5.05 गीगावाट का पोटेंशियल है 80 मीटर की हाइट पे और 100 मीटर की हाइट पे 18.7 गीगावाट है और 120 मीटर की हाइट पे 127.575 गीगावाट है। तमिलनाडु तमिलनाडु में विंड है काफ़ी नंबर वन पे बोल सकते हैं कि काफ़ी विंड लगा हुआ है India में। तो 14.15 गीगावाट का पोटेंशियल 80 मीटर की हाइट पे, 100 मीटर की हाइट पे 33.8 है और 120 मीटर की हाइट पर 68.75 स्टेट्स है। तो टोटल आप देख सकते हैं कि सात विंडी स्टेट्स हैं, जिसमें कि टोटल अगर 80 मीटर की हाइट पर सातों अगर विंड विंड में लेते हैं, स्टेट्स में लेते हैं तो 91.46 गीगावाट है। तो आप देख सकते हैं 102 गीगावाट में 91.46 गीगावाट इन्हीं सात स्टेट्स में ही कंसनट्रेटेड है और अदर स्टेट्स में 11.31 गीगावाट आता है। सेम वैसे ही अगर ऑल India जो टोटल पोटेंशियल है 100 मीटर की हाइट पर तो 302 गीगावाट है, जिसमें कि 292 गीगावाट जो है सात स्टेट्स में ही आ जाते हैं। जो बैलेंस कैपेसिटी है आपकी 9.28 गीगावाट अदर स्टेट्स में। सेम 120 मीटर की हाइट पर लेते हैं तो टोटल जो है India की India का जो पोटेंशियल है 695.5 गीगावाट है, जिसमें कि सात स्टेट्स में जो है 651 कंसनट्रेटेड है और अदर स्टेट्स में 43.78 गीगावाट है। तो हम ये बोल सकते हैं कि बस जो मेजर जो मेजॉरिटी जो स्टेट्स हैं, जो विंडी स्टेट्स जिसको हम लोग बोलते हैं, ये सात स्टेट्स ही हैं, आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और तमिलनाडु। हम विंड हर स्टेट्स में नहीं लगा सकते हैं, यूपी में लगाना चाहें, बिहार में लगाना चाहें, वेस्ट बंगाल में लगाना चाहें तो नहीं लगा सकते हैं। इसलिए बहुत ही साइट स्पेसिफिक और ये विंड विंड जो है, विंड टर्बाइन जो होती है, बहुत ही site specific, location specific projects लगाए जाते हैं। कहीं भी विंड लगाने से पहले उनका प्रॉपर असेसमेंट किया जाता है कि वहाँ पर विंड की पोटेंशियल क्या है और एक सिक्स मंथ्स, एक साल का पूरा डेटा कलेक्ट किया जाता है, उसके बाद ही वहाँ पर विंड टर्बाइन लगाई जाती है। तो होप दोस्तों ये windpotential जो है India का स्टेट वाइज क्या है उसके बारे में जो मैंने वीडियो बनाया आपको सही लगा होगा। आपको सही लगा होगा तो आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।